नमस्ते दोस्तों, मैं Raj arya स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Apprentice Guruji के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि अभी 111वीं शिक्षकता परीक्षा के हॉल टिकट्स पोर्टल पर जनरेट हो चुके हैं, लेकिन दोस्तों बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने पुराने वाले पोर्टल के साथ साथ नए वाले पोर्टल पर अपना कॉन्ट्रैक्ट इशू करवाकर एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर दिया था और अब इन कैंडिडेट के दो दो हॉल टिकट्स आए हुए हैं, यानी आईबीएम पोर्टल पर भी हॉल टिकट आया हुआ है और विप्रो वाले पोर्टल पर भी हॉल टिकट आया हुआ है। तो अभी कैंडिडेट के मन में ये असमंजस की स्थिति है कि वो कौन सा हॉल टिकट इस्तेमाल करे। तो दोस्तों इसी बारे डीजीटी ने एक अपडेट पोर्टल पर डाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इसी अपडेट के बारे में डिटेल में जानने वाले हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की अपडेट आपको समय समय पर मिलते रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, यहाँ पर नोटिस डाला गया है, in case who had received a duplicate hall ticket then please use the hall ticket having pin number. जी हाँ दोस्तों, यदि आपका डुप्लीकेट हॉल टिकट जनरेट हो गया है तो आपको वह हॉल टिकट यूज़ करना है जिसके ऊपर पिन नंबर लिखा हो। तो अभी हम इसमें आगे बढ़ते हैं। दोस्तों पिन नंबर के आगे लिखा हुआ है hall ticket generated on Wipro portal and ignore the other hall ticket. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर यही लिखा हुआ है, यदि आपके दो हॉल टिकट जनरेट हो चुके हैं तो आपको केवल वही हॉल टिकट इस्तेमाल करना है जिसके ऊपर पिन नंबर लिखा हो। और दोस्तों यह पिन नंबर केवल विप्रो पोर्टल वाले हॉल टिकट पर ही लिखा मिलेगा। तो इस कंडीशन में आपको केवल विप्रो पोर्टल वाला हॉल टिकट ही इस्तेमाल करना है और दूसरे वाले हॉल टिकट को इग्नोर कर देना है। तो दोस्तों अभी आप इस बात को समझ ही गए होंगे। दोस्तों एग्जाम्पल के लिए मेरे पास एक ऐसा कैंडिडेट है जिसके दोनों हॉल टिकट जनरेट हो चुके हैं। तो अभी हम उन्हीं दोनों हॉल टिकट्स को देखने वाले हैं और यह भी देखने वाले हैं कि उसमें पिन नंबर कहाँ एंटर होता है और उस कैंडिडेट को कौन सा हॉल टिकट यूज़ करना है वह भी हम अभी देखने वाले हैं। तो दोस्तों आपके सामने ये दो हॉल टिकट्स आपको दिखाई दे गए होंगे। तो ये हॉल टिकट्स की पीडीएफ फाइल है जो आपके सामने दिखाई दे रही हैं। तो अभी मैं उस हॉल टिकट को दिखा देता हूँ जो नए वाले पोर्टल से जनरेट हुआ है। तो इस हॉल टिकट में और जो हॉल टिकट पुराने पोर्टल से जनरेट हुआ है उसमें क्या फ़र्क है उसकी भी हम अभी बात कर लेते हैं।
तो यहाँ पर कैंडिडेट का नाम दिया गया है, डेट ऑफ बर्थ दी गई है और उसके बाद डेजिग्नेटेड ट्रेड कोड यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों, नए वाले हॉल टिकट की पहचान यही है कि यहाँ पर आपको डेजिग्नेटेड ट्रेड कोड दिखाई देगा, लेकिन पुराने वाले हॉल टिकट पर आपको यह कोड दिखाई नहीं देगा। तो अभी डीजीटी ने जिस पिन नंबर का जिक्र किया है तो वह पिन नंबर इस वाले हॉल टिकट में नहीं है, यानी नए वाले पोर्टल से जारी हॉल टिकट पर आपको कोई पिन नंबर दिखाई नहीं देगा। तो इसलिए एग्ज़ाम के लिए भी आपको इस हॉल टिकट का इस्तेमाल नहीं करना है। तो अभी हम उस हॉल टिकट को देख लेते हैं जो इस कैंडिडेट का पुराने वाले पोर्टल से जनरेट हुआ है। तो ये नीचे वाली पीडीएफ फाइल पुराने वाले पोर्टल के हॉल टिकट की है। दोस्तों, इस पे भी इसकी 111वीं शिक्षकता परीक्षा ही दी गई है और यहाँ पर सबसे ऊपर पिन नंबर दिया गया है, उसके पश्चात date of birth, trade code, यानी यहाँ पर जो ट्रेड कोड है वो अलग दिया गया है और वहाँ पर डेजिग्नेटेड ट्रेड कोड यहाँ पर दिया गया था। तो दोस्तों, इस तरीके से जो पिन नंबर है वो पुराने वाले पोर्टल से जनरेटेड हॉल टिकट पर दिया गया है। तो आपको इसी हॉल टिकट को एग्ज़ाम के लिए यूज़ करना है और दूसरे वाले हॉल टिकट को आपको इग्नोर कर देना है। तो दोस्तों, अप्रेंटिस से जुड़ी और भी अपडेट आपको इस चैनल पर ऐसे ही मिलते रहेंगी। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय आर्यवर्त।